Hey class 7, this is your lecture number 4 on chapter 14 electric current and its effect. So let us start. Here are listed a few electric appliances. Now what are electric appliances? देखिए इनमें से कुछ अप्लायंसेज हैं आपके घर में भी होंगे, है ना। ये जो अप्लायंसेस हैं जितने भी इलेक्ट्रिसिटी पे वर्क करते हैं ना, उन्हें हम इलेक्ट्रिक अप्लायंसेस बोलते हैं। जैसे फ्रीज है, अगर हम इसको एज it is रख देते हैं तो क्या ये कूलिंग करेगा? नहीं करेगा ना। फ़ैन हवा नहीं देगा, म्यूज़िक प्लेयर म्यूज़िक प्ले नहीं करेगा, वॉशिंग मशीन है वो अपना वर्क नहीं करेगी। तो उसके लिए हमें क्या करना होगा? उसके लिए हमें इन्हें प्लग इन करना होता है। किसमें? सॉकेट्स में। This is your switch and socket board. आपको क्या करना होगा? Suppose let us take an example, here is a fan. अगर हमें चाहिए कि ये फ़ैन जो है वर्क करे, हमें इसके प्लग को सॉकेट में इंसर्ट करना होगा first and then switch on करना होगा। नाउ जब हम स्विच ऑन करते हैं और हम प्लग इन करते हैं तो उससे होता क्या है, जो ये सॉकेट बोर्ड है ना, इसके अंदर वायर्स का कंप्लीट सर्किट होता है। As we have already discussed in our previous lectures कि जैसे ही आप स्विच ऑन करते हैं इलेक्ट्रिक सर्किट कंप्लीट हो जाता है, करंट जो है प्रॉपर फ्लो करना स्टार्ट कर देता है सर्किट से। वो करंट जो है इस प्लग के थ्रू वायर में और वायर के थ्रू आपका जो फैन है ना उसकी मोटर तक जाता है। मोटर वर्क करना स्टार्ट कर देती है, फैन जो है वो रोटेट करना स्टार्ट कर देता है और आपको फैन से क्या होता है, हवा के लिए हम यूज़ करते हैं ना, जो उसका पर्पज़ है वो आपका सॉल्व हो जाता है। And same with all the electric appliances. Okay, so यहाँ पर अब हम एक चीज़ नोट डाउन अगर आपने की हो या फिर आप कर भी सकते हैं। देखिए जैसे यहाँ पिक्चर में दिखाया गया है, क्या दिखाया गया है, टेबल फैन है। ओके, और अगर आप यहाँ पर देखें जो एरो है ना उससे फैन मोटर की तरफ वो पॉइंट आउट कर रहा है, ये आपका फैन मोटर होता है। सी, ये है आपका फैन का मोटर। अगर हम किसी भी अप्लायंस को काफ़ी लंबे टाइम तक यूज़ करते हैं तो होता क्या है कि जो मोटर है ना वो कैसा हो जाता है, हल्का हीटअप हो जाता है। आपने कभी एक्सीडेंटली ऐसा हुआ हो या देखा हो कि आपने टच किया हो, आपको हल्का सा ना हीट फील होगा, हॉट हीटेड अप हो जाता है। ओके, यहाँ पर जैसे फ़ैन का एग्जाम्पल है, ऐसे ही आप मिक्सर ग्राइंडर हैं, ये आपकी मम्मी यूज़ करते होंगे, आप डिस्कस कर सकते हैं कि जब वो अगर इसको लंबे टाइम तक हम यूज़ करें और इसको टच करके देखें तो मे बी ये हल्का हीटअप हो जाए, है ना, बहुत ज़्यादा नहीं लेकिन थोड़ा हो जाता है। इसी तरीके से फ़ोन्स हैं, आजकल तो आप फ़ोन पे ही सारी ऑनलाइन स्टडीज़ कर रहे होंगे, तो ये तो आपने ऑब्वियस, अ, डेफिनेटली एक्सपीरियंस किया होगा कि अगर हम फ़ोन को काफ़ी लंबे टाइम तक चार्जिंग पे रख लेते हैं, सपोज़ उसमें, आ, वैसे तो हमें बहुत लंबे टाइम तो कंप्लीट चार्जिंग नहीं करनी चाहिए, हमें 90 तक इनफ होता है, ठीक है। लेकिन कई बार क्या होता है ना, हम भूल जाते हैं चार्जिंग पे लगाकर। सपोज़ आपने लगा दिया चार्जिंग पे, आपने हटाया नहीं है, 100% फुल हो गई है, उसके बाद भी लंबे टाइम तक लगा हुआ है, आप हटाएँगे ना फ़ोन हल्का सा हीटअप हो जाएगा, है ना। और कई बार क्या होता है, थोड़ा ओल्ड फ़ोन हो जाते हैं तो जब हम उन्हें यूज़ करते हैं ना, वो यूज़ करते करते भी हीटअप हो जाते हैं। तो ऐसा किस लिए होता है? अब ये अप्लायंसेज है, ये हीटअप कैसे होते हैं? जैसे फ़ैन, मिक्सर्स या बाकी भी जो अप्लायंसेज है ना, हर किसी में मोटर होती है, वो हीटअप क्यों हो जाती है? क्या कभी आपने ऐसा सोचा है? ओके, ठीक है, नहीं सोचा है तो कोई बात नहीं, ये आप ऑब्जर्वेशन कुछ कर चुके होंगे तो उनको रिमाइंड करिए, अगर नहीं कर चुके हैं तो बेशक आप इस ट्राई करना अपने घर में जो अप्लायंसेज हैं उन पे, अगर वो चल रहे हैं काफ़ी टाइम तक एक बार देखना आप, बट केयरफुली। ओके, सो यहाँ से अब हम देखते हैं कि जितने भी अप्लायंसेज हैं ना, सभी पर यही चीज़ें जो है ना, हल्का सा जो हीटअप होते हैं वो अप्लाई होती हैं, ठीक है। अब एक चीज़ और यहाँ पर नोट करने की है कि अगर इन अप्लायंसेस को मैं प्लग इन नहीं करती हूँ, मीन्स उसमें से इलेक्ट्रिसिटी अगर पास नहीं हो रही है और चाहे वो कितने भी दिन एज इट इज़ रखे रहें, लेकिन वो हीटअप नहीं होते हैं, ठीक है। अगर आपने फ़ोन है अपना एज इट इज़ रख दिया है, चाहे आप उसे 2 दिन 4 दिन ऐसे ही रखिए और आप स्विच ऑफ करिए, रख दीजिए, किसी भी तरीके से हीटअप नहीं होगा। ऐसे ही जो फ़ैन है या कोई भी अप्लायंस है वो हीटअप नहीं होगा। वो हीटअप सिर्फ और सिर्फ कब होता है? जब हम उसको प्लग इन करते हैं, मीन्स जब उसमें से इलेक्ट्रिसिटी पास होती है। Okay, so what this means? This means if in any case, in any appliance, if electricity passes through any appliance, suppose this is some appliance, if electricity passes through any appliance, then, then a very little part of it or some portion of it get converted into the heat. यही मतलब हुआ ना, क्योंकि अभी मैंने बताया कि इलेक्ट्रिसिटी पास नहीं हो रही तो वो हीटअप नहीं हो रहा है। नॉर्मल जो रूम टेम्परेचर है उस पे जो टेम्परेचर है वही उसका रहेगा, बट इलेक्ट्रिसिटी पास हो रही है and for a longer duration, तो then definitely it will get heated up. हो सकता है कुछ अप्लायंसेज, अ, कम हो, कुछ ज़्यादा हो, और ये अप्लायंस की एज पे भी डिपेंड होता है, लेकिन कहीं ना कहीं वो हीटअप हो जाते हैं। तो फिर इसका रीज़न क्या है कि इलेक्ट्रिसिटी, कहीं ना कहीं इलेक्ट्रिसिटी का ही इफेक्ट हुआ कि इलेक्ट्रिसिटी पास ऑन होने पे हीट में कन्वर्ट हो रहे हैं। Now this is called the heating effect of current. Current here means electricity. Okay, इसे हम क्या बोलते हैं? इलेक्ट्रिसिटी का heating effect. So let us read out first. When electric current passes through the conductor, heat is produced. Means अगर इलेक्ट्रिसिटी किसी भी कंडक्टर से पास होगी तो वो हीटअप हो जाएगा। Now conductor, I have already told you what are conductors. Any device or wire through which electricity can pass through. तो उस हिसाब से जो आपके जितने भी इलेक्ट्रिक अप्लायंसेज हैं वो आपके कंडक्टर्स हो गए, उनकी मोटर्स जो हैं वो कंडक्टर्स हो गई, वो वायर से जो कनेक्टेड है सॉकेट से वो वायर आपकी कंडक्टर हो गई। तो किसी भी कंडक्टर में मीन्स वायर से और उनके थ्रू मोटर से अगर इलेक्ट्रिसिटी पास होती है तो हीट प्रोड्यूस होती है। And this is called the heating effect of current. So this is our today's topic. Okay, so heating effect of current. देखिए जितनी भी स्टडीज़ होती हैं, साइंटिफिक स्टडीज़ हैं, डिस्कवरीज हैं, वो किसी न किसी साइंटिस्ट ने तो कुछ ऑब्जर्व किया, ऑब्जर्वेशन बेस पे ही क्या होती हैं, डिस्क रिसर्च होती हैं, रिसर्च के बाद डिस्कवरीज होती हैं। सो यहाँ पर जो हमारे साइंटिस्ट थे James Prescott Joule, so he is the scientist who has first observed, research and discovered the heating effect of current, and he do, uh, completed his research in almost 3 years. He started researching on the topic in 1840 and has completed it in 1843.